हेलो डियर फ्रेंट्स अगर आप भी राजस्तान बोर्ड क्लास 10 और 12 के स्टुडेंट है और 2023 का बोर्ड एक्जाम देने वाले हैं तो आपको इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है क्योंकि आज की स्टुडियो में हम राजस्तान बोर्ड एक्जाम 2023 को लेकर जो तीन बड़े अपडेट्स आये हैं इन त्यनों अपडेट्स को हम आपके सास्थ सेयर करने वाले हैं तो आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं वो सोड़ा मार्च से पस्तावित हो सकते हैं अब मैं आपको बोर्ड एक्जाम में जो तीन बड़े परिवर्तन किये गए हैं उन तिनों परिवर्तनों के बारे में डिसकस करूंगा कि क्या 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 राजस्तान बोर्ड ने अपकी बार चेंज किया है तो जो आपका नंब का जो पेपर है वो सवातिन गंटे का आयोजित किया जाएगा यह आपके लिए पहली सबसे बड़ी अपडेट है इसके बाद आपके लिए सेकंड अपडेट यह है कि राजस्थान बोर्ड की तरफ से क्लास टेंथ और ट्वेल्ट दो हजार तेज का जो नया सेलबस से वो जा बारी कर दिया गया है इसमें आपको पाटेकरम के साथ साथ अंक विबाजन भी बता रखा है कि कौन सा चेप्टर आपके कितने माक्स का है और किस तरह से आपके चेप्टर आएंगे जैस सारी जानकारी राजस्थान बोर्ड की तरफ से आ चुकी है और अभी तक आपने सेल सेलिबस को डाउनलोड नहीं किया है तो राजस्थान बोर्ड की ओफिशल वेबसाइट पर जाकर आप सेलिबस को डाउनलोड कर सकते हैं और अगर आपको राजस्थान बोर्ड की ओफिशल वेबसाइट पता नहीं है तो हम आपको डिस्क्रिप्शन बोक्स में लिंक दे द कर अब आपके बहुत सारी डाउट है कि सर एक्जाम पेटर्न क्या रहेगा 2030 की बोड़ एक्जाम का तो सरकायर के तब से यह बड़ी अपडेट सामने आई कि अब जो आपके एक्जाम पेटर्न रहेगा वो पिछले वर्सों की बाती रहेगा यानि कि कोड़ना से पहले जो आपके एक्जाम होते थे उसी हिसाब से अब आपके एक्जाम होंगे अब आपको अपने एक्जाम में multiple choice question fill in the blanks वाले questions देखने को नहीं मिल सकते है तो अब की बार आपके जो pattern रहेगा वो रहेगा very short answer type question आएंगे फिर short answer type question आएंगे और इसके बार फिर आपके long answer type question आएंगे यह आपके exam pattern अपकी बार रहेगा मैं आपके clear कर देता हूँ और multiple choice question आपको बिल्कुल नहीं का बराबर देखने को मिलेंगे क्योंकि 2020 से पहले आपके exam के अंदर इस तरह से question आते थे very short answer type questions फिर short answer type questions और फिर long answer type questions तो अब आपके exam pattern ने वो पूरा का पूरा बदल दिया है और अब जो exam होगा वो बिल्कुल नहीं तरीके से होगा कोरोना से पहले जिस तरह से exam आयजीत होते थे उस तरह से आपके exam आयजीत होंगे और sessional marks के बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ के आपके 20 marks sessional के होंगे और 80 marks का आपके paper होगा और जो विद्यारती practical subject देते है उनके लिए 56 marks का एक written paper होगा 30 marks आपके practical के रहेंगे और 14 marks से वो आपके 17 के तरब से जहेंगे तो ये सारी चीजे मैंने आपको बताई है कि आपके board exam कब होंगे आपके board exam का time कितना रहेगा syllabus भी सरकाय की तरब से आ चुका है और exam pattern आपके क्या रहने वाला है मैंने आपको पूरा पूरा समझा दिया है और आपके कितने marks सेशनल के जाएंगे और कितने written paper के रहेंगे ये भी मैंने आपको जानकरी दे दिये तो ये पूरी जानकरी आपके board exam को लेकर है फिर भी आपके board exam को लेकर कोई भी doubt बसता है और एक दो doubt में आपकी clear करी देता हूँ कि model paper या फिर blueprint कब तक आएगा तो जो model paper है वो model paper अभी आपके नहीं आने वाले है आपके जो board exam होंगे उसे एक दो महीने पेले आपके model paper आ जाएंगे तो आप tension ना ले model paper भी आपको जल्दी ही मिल जाएंगे और मैं आपको पिछले वर्सों के जो model paper है उन medal paper को इस channel पर solve करा दूँगा तो आपसे मेरी ये request रहेगी कि आप इस channel को subscribe कर ले और इस channel पर आपको class 12 science वर्ग की संपूर तयारा कराई जाती है और मैं आपके लिए जल्द ही Hindi English की वीडियो लेकर भी आऊंगा तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपके कोई भी doubt बसता है तो आप comment books में लिखकर ज़रूर बताईए तो चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जेहिंद बंदे मातर